तो झारखंड की चर्चा करते हुए हम लोगों ने बहुत सारे विद्रोहों के बारे में देखे थे। यहाँ पर बहुत सारे विद्रोह हुए थे अंग्रेज़ों के खिलाफ। तो हम लोगों ने आज उसी में हो विद्रोह के बारे में देखेंगे, जानेंगे और समझेंगे कि इसमें क्या हुआ था, कौन-कौन से नेता थे और इसका जो परिणाम हुआ क्या हुआ, इस चीज़ को हम लोग देखेंगे, समझेंगे। तो यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर देखें और इसमें जो भी जुड़ी जानकारी होगी, जो भी एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होगी, उन सारी चीज़ों को भी मैं बताऊंगा। तो आप लोग इसको अच्छे से देख लीजिए। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं कि हो विद्रोह के बारे में। तो दोस्तों, हो विद्रोह 1820 से लेकर 1821 तक हुआ था। तो यह इसका जो ईस्वी सन है 1820 से लेकर के 1821 तक, तो यह इसका टाइम पीरियड है। तो यह यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, हम लोग जानते हैं और हम लोगों ने जो ढाल विद्रोह पढ़ा था उसमें हम लोगों ने ये भी जिक्र किया था कि झारखंड में अंग्रेजों का सर्वप्रथम सिंहभूम की ओर से हुआ था और हो लोग जो होते हैं उनका जो निवास स्थल है वह अधिकांश सिंहभूम क्षेत्र में है। तो हो लोगों का निवास स्थल जो है उसको हो देशम या हो जाति का स्थान कहते हैं और इसको कहीं-कहीं पर कोल्हान या कोल स्थान भी कहा जाता है। तो यह हो लोग जो रहते हैं वह हो देशम हो गया और इनका जो मुख्य रूप से निवास स्थान है वह झारखंड के सिंहभूम क्षेत्र में है। दोस्तों, हो लोगों की ओर मतलब सिंहभूम क्षेत्र में कभी भी मुगलों या मराठों का अधिकार नहीं रहा। कभी भी मराठा लोग या मुगल लोग इस सिंहभूम क्षेत्र में कब्जा नहीं कर पाए, तो यह खास बात है। पहले पोरहाट के सिंह राजा का इस इलाके में प्रभाव था। सिंहभूम के इलाके में पोरहाट का राजा जो थे उनका प्रभाव था, लेकिन यहाँ के जो लोग थे वे लोग उन्हें कर नहीं देते थे। जो भी राजा थे वहाँ पर उसको कर नहीं देते थे हो लोग। अब अंग्रेज लोग इस इलाके में प्रवेश किए सर्वप्रथम सिंहभूम की ओर से, फिर उन लोगों यहाँ पर रहने लगे और इनका नियंत्रण करने का प्रयास करने लगे, नियंत्रण करने लगे। तो यहाँ पर इसका परिणाम ये हो गया कि पहले जो स्वतंत्रता पूर्वक शांतिपूर्वक रहते थे जो हो लोग, वे लोग इसके परिणाम स्वरूप में चिड़चिड़ापन और लड़ाकू उन लोगों का माइंडसेट हो गया। तो ये अंग्रेज लोग यहाँ पे आए और अंग्रेज लोग इनका स्वतंत्र रूप से जो रहन सहन था उनको ये लोग नियंत्रण करने लगे। तो इस कारण से ये लोग चिड़चिड़ा और लड़ाकू हो गए। लंबे समय तक ये लोग स्वतंत्रता पूर्वक रहते थे।
अंग्रेज लोग लड़ाका कोल के नाम से भी हो लोगों को कहते हैं। तो हो लोग जो है वह लड़ाका कोल के नाम से भी अंग्रेजों के बीच में प्रसिद्ध थे उस वक्त। अब हम लोग देखते हैं, इसमें समझते हैं कि विद्रोह का कारण क्या था। तो यहाँ पर विद्रोह का कारण हम सभी जानते हैं कि पूरे भारतवर्ष में उस वक्त विद्रोह के बहुत सारे कारण थे। अत्याचार, शोषण, विभिन्न प्रकार के जो कारण थे। लेकिन इन सभी कारणों के बीच में एक और कारण था इस विद्रोह का, जो हो विद्रोह है उसमें, कि राजा जगन्नाथ सिंह द्वारा हो लोगों का शोषण किया जाने लगा और यह राजा जगन्नाथ सिंह अंग्रेजों की कठपुतली था। तो इस कारण से यहाँ पर विद्रोह बहुत ज़्यादा हुआ कि जो राजा थे जगन्नाथ सिंह, उनके द्वारा यहाँ के हो लोग बहुत ज़्यादा शोषित होने लगे, शोषण किया जाने लगा। तो यह बहुत ज़्यादा वहाँ विद्रोह का कारण था। यहाँ के जो राजा थे, राजा के आग्रह पर 1820 ईस्वी में जो पॉलिटिकल एजेंट थे मेजर रफसेज, उनकी ओर से एक सेना के साथ में हो लोगों के देश में प्रवेश किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर जो राजा थे वह अंग्रेजों की सहायता के लिए बुलाए कि यहाँ की जो जनता है, जो हो लोग हैं, वे उनका विरोध कर रहे हैं। तो इस कारण से पॉलिटिकल एजेंट जो था मेजर रफसेज, उसको 1820 में राजा के आग्रह पर बुलाया गया। तो यह अपनी सेना के साथ में हो लोगों के देश में, हो देशों में प्रवेश किया। तो दोस्तों यहाँ पर फिर हुआ क्या कि चाईबासा के रोरो नदी के तट पर हो लोगों से अंग्रेजों के साथ लड़ाई हुआ और इसमें अंग्रेज लोग विजयी हो गए। तो यहाँ पर जानने योग्य बात यह भी है दोस्तों कि चाईबासा जो है वह रोरो नदी के तट पर स्थित है। तो यहाँ पर यह क्वेश्चन भी बनता है कि चाईबासा जो है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, या तो फिर रोरो नदी के तट पर कौन सा स्थान झारखंड का बसा हुआ है, यह भी पूछा जा सकता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा चाईबासा। तो चाईबासा के रोरो नदी के तट पर अंग्रेज और हो लोगों के बीच में युद्ध हुआ, तो इसमें अंग्रेज लोग विजयी हो गए। दोस्तों यहाँ पर और जाननी है कि हो देशम के उत्तरी भाग के लोगों ने कर देने को स्वीकार कर लिया। तो यहाँ पर कर देने के लिए हो देश के लोग जो थे उत्तरी भाग के, वे लोग स्वीकार कर लिया, लेकिन दक्षिणी हो देश के लोगों ने स्वीकार नहीं किया और अंग्रेजों के विरुद्ध में विरोध करना जारी रखा उन्होंने। यहाँ पर एक चीज़ और है कि जब दक्षिण भाग के हो लोगों ने अंग्रेजों के विरुद्ध करने लगे तो मेजर रफसेज जो थे वह बाबू अजम्बर सिंह की सहायता से सिंहभूम से भाग निकला। तो जब यहाँ दक्षिणी की ओर जो भी विरोध हो रहे थे, जो भी आक्रमण हो रहे थे, उस कारण से मेजर रफसेज जो थे वह बाबू अजम्बर सिंह नाम का एक व्यक्ति था, तो उसकी सहायता से सिंहभूम से भाग निकला। अब 1821 में कर्नल रिचर्ड के नेतृत्व में एक बहुत बड़ी सेना को भेजा गया चाईबासा में। तो यहाँ पर अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में कर्नल रिचर्ड के नेतृत्व में एक बहुत बड़ी सेना को भेजा गया और यहाँ पर एक महीने तक हो लोगों ने इस लड़ाई को जारी रखा। तो दोस्तों, यहाँ पर कर्नल रिचर्ड के नेतृत्व में जो सेना थी उसके खिलाफ हो लोगों ने एक महीना तक लड़ाई की है। फिर बाद में अंग्रेजी सरकार को लगा कि यह लड़ाई का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, निरर्थक जान करके अंग्रेज सरकार हो लोगों के साथ में संधि करने की कोशिश किया, संधि करने उचित समझा। और यहाँ पर संधि करने का जो शर्त था वह था कि हो लोग कंपनी की अधीनता को स्वीकार कर लें और राजा और जमींदार जमींदार जो थे उनको आठ आना मतलब पचास पैसा प्रति हल के रूप में सालाना कर दें। कर देने के लिए आठ आना राजा और जमींदारों को देने के लिए हो लोगों से कहा गया। तो यह संधि की जो दो शर्तें थी, तो यह भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सबों के बावजूद भी विद्रोह और जो गड़बड़ी होने थी वहाँ पर हो रही थी वह जारी रहा था, नहीं रुकी थी इतना होने के बाद भी। इसके बाद हुआ क्या कि हो लोगों ने 1831 से 32 के बीच में जो कोल विद्रोह हुआ उसमें भी ये हो लोग शामिल हुए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हो लोग थे वे लोग 1831-32 में जो मुंडा लोग भी उसमें शामिल हुए थे, मुंडा लोगों के द्वारा चलाया गया था, तो उसमें ये हो लोग भी शामिल हुए थे। तो यह हो विद्रोह के बारे में जानकारी थी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यह जो स्टार्ट हुआ था वह अठारह सौ बीस से अठारह सौ इक्कीस के ईस्वी में हुआ था। और यहाँ पर जो विद्रोह करने वाले अंग्रेज अधिकारी थे वे रफसेज थे और कर्नल रिचर्ड थे। तो इसके बारे में भी यहाँ पर ध्यान रखनी है, अच्छे से याद रखनी है। तो झारखंड के विद्रोह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर विद्रोह इतने हुए हैं, इस कारण से अभी आज़ाद हो पाई है। तो हो विद्रोह के बारे में यह थी जानकारी। अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर जरूर करें। और इसमें जो भी जुड़ी जानकारी है वह चीज़ को अच्छे से याद करनी है ताकि एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूटे। Thank you दोस्तों।